यूक्रेन में भारी तबाही के खबर है आठवा दिन है आज इस जंग का कीव के नजदेक इर्पिन में इमार्तों के धज्जिया उड़ गई है जिसके तस्वीरे आप देख रहे हैं रूसी मिसाइल के हमले में तबाह हो गई है बस्तियां ये तस्वीरे आपको बताने के लिए कासी हैं कि इस वक्त किस तरह से दम तोड़ता हुआ ये पूरा का पूरा इर्पिन का बड़ा हिस्सा एक भी मकान वहां पर स्तही सलामत नहीं है खारकीव और जैपरुज्या में भी भारी तबाही की खबर है यानि कि अलग अलग हिस्से लगाता रूस तबाह करता हुआ चला जा रहा है आज आछवा दिन है और यूप्रेन में भारी तबाही आप देख पा रहे हैं कभी यहां पर हजारों की तादाद में लोग रहते ह हैं गौरव हम तस्वीरे दिखा रहे हैं इर्पिन की यहां पर एक भी बस्ती ऐसी नहीं है एक भी हिस्सा एक भी इमारत ऐसी नहीं है जो पूरी तरह से सही सलामत हो सब कुछ जमेदो सब कुछ तूटा फूटा अब पड़े हिस्से को तबाह करने की कोशश रूस की ओर से की गई है जिसमें वो काम्याब होता हुआ भी नजर आ रहा है गौरव चित्रा रूस समय एक रणनीती के तहट रौंदता हुआ चला आ रहा है पूर्व की तरफ से जिस इलाके की आपका आप जिक्र कर रही है एक इवानकिव है एक जप्रोजिया जिसका आप जिक्र कर रही है जप्रोजिया एक बहुत महतोपूर्टा शहर है अब इसके बाद अब आएगा डेनेप्रो. जब आप पूर्व से बढ़ते हैं, मारियो पोल से बढ़ते हैं, तो यह जपरोजिया एक बहुत स्ट्राटेजिक लोकेशन है. यहाँ पर एक बहुत बड़ा military garrison भी है एक band भी है और strategic defenses भी है यूक्रेन के और उनको रौनता हुआ रूस अब आगे बढ़ रहा है क्योंकि लक्ष रूस का बहुत सीधे तरेके से राजधानी कियेव है राजधानी कियेव से कुछ घंटों के दूरी पर रह गई है रूस क सेना अगर वो पूर्व की दिशा से बात करे जप्रोजिया को धुस्त करते हुए इवान के फिर एक बहुत महत्वपूर फ्रंट लाइन डिफेंस है कीव की रक्षा के लिए और वहां पर रूस की सेना अभी क्रूज मिसाइल से हमला कर रही है यानि यह इस तरह की मिसाइल है कि रूस से ही यह फायर हो रही है और बहुत स्ट्रीजिकली इनके टार्गेट्स को हिट कर रही है अभी थोड़ी देर पहले यहां पर खबर ये भी आई थी कि रूस की स्पेशल फोर्स अंदर घुसाई है कीव में और अंदर से वो सबवर्सिव एक्टिविटी यानि अ बहुत ही अब स्थिती भयानक होती ही यहां पर कुछ ही घंटों की दूरी पर रूस की सेना बीती रात वोक्सॉल पर रेलवे स्टेशन पर बंप से हमला क्या ये दर्शाता है कि अब कीव को नकेवल हर तरफ से घेर लिया जाएगा बलकि निकलने का रास्ता भी यहां से अ अब रूस की सेना अपने अपने मिशन के अगले पड़ाव की और अगले चरण की और बढ़ती हुए अपना बहुत ध्यान रखिएगा